हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आया हूँ M I U I ten का quick look on Redmi four. How to install guide के लिए आप टॉप राइट कॉर्नर में जो वीडियो पॉप हो रही है आप उसको देख सकते हैं। अभी मैं क्लोज चाइनीज़ beta रोम को यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए ये इतनी stable नहीं है एंड इसमें जी पी एस वगैरह ठीक से काम नहीं कर रहा है। पहले मैं आपको सेटिंग्स में जाके my device दिखा देता हूँ एंड then all specs दिखा देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि Redmi four के लिए M I U I ten जो है वो Android nougat पे बेस्ड है, मीनिंग कि हमें अभी भी oreo नहीं मिलेगी M I U I ten तक में भी। बाकी M I U I ten में आपको ये नया नोटिफिकेशन पैनल मिल जाएगा एंड नया वॉल्यूम स्लाइडर भी मिल जाएगा एंड नया ऑब्वियसली रीसेंट ऐप का जो लेआउट है आपको वो भी मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप ऐप को होल्ड करके आप उसको लॉक कर सकते हैं एंड then उसको अनलॉक भी कर सकते हैं एंड ऑब्वियसली आप इसको स्वाइप करके रिमूव भी कर सकते हो। स्प्लिट स्क्रीन बिल्कुल बढ़िया से काम कर रहा है। बाकी सेटिंग्स में आपको फुल स्क्रीन जेस्चर्स नहीं मिलेंगे गाइस एंड आपको कोई भी dual V O L T E support नहीं मिलेगा, जो कि हम बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे। अभी मैंने यहाँ पे कोई सिम नहीं डाल रखा है, इसलिए ये कुछ शो नहीं कर रहा है अभी। डिस्प्ले में आपको एम्बिएंट डिस्प्ले मिल जाएगा गाइज, जैसे कि जो आपकी फ़ोन की स्क्रीन है वो वेक हो जाएगी नोटिफिकेशंस के लिए जैसे ही आप अपने फ़ोन को लिफ्ट करेंगे। And lock screen and password में आपको फेस अनलॉक अभी भी नहीं मिला है xiaomi की तरफ से गाइज, जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस बार शायद मिल जाएगा। M I U I ten में जब भी आप किसी ऐप को बंद करेंगे तो उस आई उसके जो आइकन है उसमें थोड़ी सी एनिमेशन होगी, जैसा कि आप अभी देख सकते हैं। And guys M I U I ten में आपको ए आई असिस्टेंट भी मिल जाएगा, जो कि एक्चुअली सिर्फ चाइनीज़ लैंग्वेज में है अभी एंड मोस्ट प्रोबेबली जो global रोम में है वो नहीं आएगा। गाइज हम कैमरे में पोर्ट्रेट मोड को भी एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन वो भी इन्होंने नहीं दिया हुआ है M I U I ten में। तो इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें नहीं दी है M I U I ten में जो कि ये दूसरे फ़ोनों में देने वाले थे। तो बस इस वीडियो के लिए गाइज इतना ही। Thanks for watching this video guys. अगर आपको Redmi four में M I U I ten versus M I U I nine का स्पीड टेस्ट देखना है तो आप जो टॉप राइट कॉर्नर में वीडियो पॉप हो रही है आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड thanks once again.